Hello friends, welcome back to Differential Academy. In this video we are going to discuss about S S C J E examination. देखिए, हमने पार्ट वन को डिस्कस किया था, इसमें हमने टेक्निकल क्वेश्चंस को स्टार्ट किया था। तो हम अपनी सिक्सटी डे मास्टर प्लान का पार्ट टू स्टार्ट करेंगे और इसमें कुछ फर्दर क्वेश्चंस को जानेंगे। और जो सारे क्वेश्चंस होंगे पहले हम कवर करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को, then उसके बाद इंजीनियरिंग सर्विसेज और गेट के जो वन मार्क्स क्वेश्चन है उनको कवर करेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। और first question is, if the particle of the fluid attain such velocity that the vary from point to point in a magnitude and direction as well as from instant with। अब देखिए, इसमें बोला है कि भाई एक पॉइंट के बाद कुछ टाइम बाद जो उसकी फ्लूइड की वेलोसिटी है वो चेंज हो रही है। ठीक है, बट मैं that means क्या है कि हमारा फ्लूइड का जो वेलोसिटी है पॉइंट टू पॉइंट पे चेंज हो रहा है। ठीक है, तो कौन सा फ्लो है वो? यूनिफॉर्म फ्लो है, स्टेडी फ्लो है, लेमिनार फ्लो है, टर्बुलेंट फ्लो। ठीक है, तो option C will be the right answer because turbulent flow के अंदर क्या होता है, हमारा फ्लो जिगजैग होता है, और लेमिनार के अंदर क्या होता है, जो हमारा फ्लो क्या होता है वो बिल्कुल ही स्ट्रेट लाइन फ्लो, और we can say कि हमारी जो जो पैरेलल जो हमारी जो लेयर्स होती हैं फ्लूइड की वो क्या होती हैं, एडजेसेंट लेयर जो पैरेलली चलती हैं, और उनमें भी जो वेलोसिटी है उसका कोई भी क्या है पॉइंट टू पॉइंट चेंज नहीं होता। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी आंसर हो जाएगा। टर्बुलेंट फ्लो होता है जहाँ पर हमारी जो वेलोसिटी है उसकी एज वेल एज डायरेक्शन, ठीक है, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों चेंज होता है हमारा वेलोसिटी का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A flow occurring in a pipeline when a valve is being open. देखिए, जब किसी पाइप से मान लो कोई भी फ्लूइड फ्लो कर रहा है और मैंने यहाँ पे कोई एक वॉल्व लगा रखा है वी, ठीक है, अब जैसे ही मैं वॉल्व को ओपन करता हूँ तो ओपन करने के बाद जो फ्लो होता है वो हमारा क्या कहलाता है, वो अनस्टेडी फ्लो होता है। ठीक है, क्योंकि ओपन के बाद एकदम पानी की वेलोसिटी क्या होगी, इंक्रीज होगी, और इसका जो डायरेक्शन है वो भी क्या होता है, हल्का सा डिविएट होगा, that means वो टर्बुलेंट फ्लो हो जाएगा एक तरीके से। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, option B is the right answer. हमारा जो वो फ्लो होगा वो आपका अनस्टेडी फ्लो होगा। ठीक है, और बात करें और after the some interval of time, ठीक है, वॉल्व ओपन करने के बाद जो फ्लो होता है वो हमारा क्या हो जाता है, वो लेमिनार हो जाता है। ठीक है, for we can say steady flow हो जाता है। तो उन्होंने बोला है जो बीइंग जस्ट ओपनड है, ठीक है, जस्ट ओपनड है that means आपका फ्लो हो जाएगा अनस्टेडी फ्लो। और अगर बोले कि after the some interval of time open करने के बाद पूछा है तो हमारा फ्लो क्या होता है, वो स्टेडी हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। For a measuring flow by the venturimeter it should be installed in vertical line, horizontal line, inclined line with upward flow. देखिए वेंचुरीमीटर क्या करता है, वेंचुरीमीटर एक्चुअल में क्या करता है, प्रेशर ड्रॉप को निकालता है। ठीक है, और प्रेशर ड्रॉप को निकालता है और उसका जो शेप होता है कुछ कुछ इस तरीके का होता है। ठीक है, ये कन्वर्जिंग पार्ट है हमारा। ठीक है, ये वाला पोर्शन हमारा थ्रॉट कहलाता है, इसको थ्रॉट बोलते हैं, and the this portion is called diverging section. ठीक है, तो हमारा ये बताता है इनलेट पार्ट और थ्रॉट में जितना भी क्या हो रहा है हमारा प्रेशर का ड्रॉप हो रहा है। ठीक है, तो ये हमारा एक्चुअल में जो प्रेशर ड्रॉप बताता है between the inlet and throat के बीच में। तो हमारा क्या है, इसको हम तीनों पोजीशन में आज लगा सकते हैं। That means option D is the right answer. बाकी हमारे क्या हो जाएंगे, सारे सही होंगे। That means option one भी ठीक है, वर्टिकल भी है, हॉरिजॉन्टल भी इसको यूज़ करते हैं, और कई बार हम इंक्लाइंड भी यूज़ करते हैं। और इंक्लाइंड जो हमारा वेंचुरीमीटर होता है, ध्यान रखना वो ज़्यादा सेंसिटिव होता है as compare to normal condition जो हमारे यूज़ करते हैं हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल। ठीक है, Because वहाँ पे एंगल आ जाता है। उसको मैं डिटेल थ्योरी में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, उसको आप जाके देख सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, a streamline body is defined as line. Streamline actual में क्या कौन सी लाइन है उसके बारे में पूछ रहा है, ठीक है। तो हम देखते हैं, तो स्ट्रीमलाइन बॉडी कौन सी होती है, स्ट्रीमलाइन कौन सी होती है, जब हम कोई भी फ्लो पर एक पर्टिकुलर टेंजेंट डालते हैं तो उस टेंजेंट पर हमारा क्या है वो वेलोसिटी वेक्टर को दिखाता है, ठीक है। वेलोसिटी वेक्टर एंड वेलोसिटी की मैग्नीट्यूड और वो उसका डायरेक्शन दोनों दिखाता है, because velocity क्या है हमारी एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो वो हमारा क्या दिखाएगा, देखिए, तो हमारा दिखाएगा of the equal velocity of flow. तो स्ट्रीम लाइन पर हमारा जो टेंजेंट होता है वो बताता है आपका of equal velocity of flow, parallel to outer surface भी नहीं होगा, सेंटर भी नहीं होगा, along with the pressure drop. Option C will be the right answer, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, the purpose of surge tank in the pipeline is to. अब देखिए सर्ज टैंक का जो हमारा यूज होता है वो किस लिए यूज करते हैं, बेसिकली सर्ज टैंक हम यूज़ करते हैं किसी भी, अगर हम थर्मल पावर प्लांट की बात करें या डैम के जो बेस पे हम यूज़ करते हैं इसको, तो इसके दो फंक्शन होते हैं। फर्स्ट फंक्शन होता है absorb the sudden rise of pressure, ठीक है, it absorb the sudden rise of pressure, पहला तो आपका ये काम करता है। एंड दूसरा प्रोवाइड करता है एक्स्ट्रा वाटर, अगर प्रोवाइड करता है when the जब जो प्रेशर ड्रॉप हो चुका है तो उसके लिए एक्स्ट्रा सप्लाई ऑफ वाटर है उसको भी प्रोवाइड करता है। तो दो फंक्शन हमें याद रखने हैं सर्ज टैंक के। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आपका, आपका ऑप्शन बी और सी आप दोनों लगा सकते हैं, बट ऑप्शन क्या है इसका, compensate friction loss and prevent occurrence of the hydraulic jump. That means क्या है आपका बी और डी में, that is D is the right answer. बाकी जो इनका आंसर की था उसमें इन्होंने बी और डी दोनों को ही आंसर बोला गया था, और एक्चुअल में क्या हुआ है वैसे इसका आंसर हम डी कंसिडर करके चलते हैं because ये थोड़ा सा रिलेवेंट आंसर है हमारे, ठीक है, दोनों हमारे जो फंक्शंस फॉलो कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the resultant upward pressure of the fluid on a floating body is equal to the weight of the fluid displaced by the body, the definition is according to. देखिए बेसिकली क्या था, जो आर्क आर्किमिडीज एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने बोला था कि कोई भी एक बॉडी को वर्टिकली मैं डाउनवर्ड अगर पुश करता हूँ, ठीक है, किसी भी लिक्विड के अंदर, तो बॉडी जितना भी अमाउंट ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस करेगी, ठीक है, तो उस उसका जो अमाउंट जो लिक्विड डिस्प्लेस किया है उसके वेट के बराबर उस पर क्या लगेगा, एक फोर्स लगेगा जो कि अपवर्ड डायरेक्शन में होगा। उस फोर्स को हम बोलते हैं फोर्स ऑफ बायंसी, ठीक है। देखिए क्वेश्चन के साथ साथ हम डिस्कस करेंगे कॉन्सेप्ट को ताकि आपका रिवीजन साथ के साथ होता रहे, और आप जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए, और आपको कोई भी डाउट होता है आप कमेंट्स में लिख सकते हैं, और अपने जितने भी फ्रेंड सर्कल जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं S S C J E की, एन एल सी और विजाग स्टील, उस उन सब में सर्कुलेट कीजिए ताकि उनको क्या हो अच्छे क्वालिटी क्वेश्चंस मिल सकें और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे फीडबैक मिले अगर मुझे कोई भी चीज़ में इंप्रूवमेंट करना है तो, ठीक है। तो जो ये बात करता हूँ मैं फोर्स ऑफ बायंसी का, ये हमारा इक्वल होता है weight of the body, weight of the liquid displace by the body, ठीक है। तो ये हमारा आर्किमिडीज ने दिया था और ये हमारा क्या था, तो ऑप्शन क्या था हमारा, जो जो बायंसी के लिए है ये स्टेटमेंट सही, that means A is the right answer. Next question देखते हैं, a balloon lifting in air flows. देखिए बलून अगर एयर में लिफ्ट हो रहा है तो उसमें कौन कौन सी कंडीशन हो रही है, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन है, आर्किमिडीज है, प्रिंसिपल ऑफ बायंसी है या ऑल ऑफ these. देखिए ऑप्शन क्या है, डी करेक्ट है, because अगर मैं बात करूं कोई बलून है मान लो, ठीक है, वो एयर के अंदर है, एक्चुअल में क्या है वो वो एक एयर भी क्या है, एक फ्लूइड है। तो बलून जब अपने आप जब बलून पर जो कोई फोर्स लगेगा, अब जो बलून क्या है वो एयर के अंदर कुछ स्पेस एक्वायर कर रहा है, that means उसने क्या है कुछ अमाउंट ऑफ एयर को डिस्प्लेस किया है तभी वो स्पेस एक्वायर कर रहा है। तो उसने जितना एयर डिस्प्लेस किया है, जितना मटेरियल डिस्प्लेस किया है, उतना अमाउंट ऑफ फोर्स क्या करेगा वो एक्सपीरियंस करेगा अपवर्ड, जिसको बोलते हो आप बायंसी। क्योंकि अगर बात करें जो बलून है वो एयर में बात करें तो एक्चुअल में क्या है वो एयर में वो क्या है सिंक है, ठीक है। जैसे अगर हम कोई बॉडी को हम डालते हैं वाटर के अंदर तो क्या है वाटर को डिस्प्लेस करता है, वैसे ही बलून अगर हम किसी बलून को फुलाते हैं तो क्या करता है वो उतना जितना उसका वॉल्यूम है उतनी अमाउंट ऑफ जो एयर को डिस्प्लेस कर देगा सराउंडिंग से और उतना वॉल्यूम खुद घेर लेगा, ठीक है। तो उसी उसी जो डिस्प्लेस वॉल्यूम का जो उसने डिस्प्लेस किया है उसका वेट के बराबर वो फोर्स एक्सपीरियंस करेगा, जिसकी वजह से वो ऊपर की ओर चलेगा, ठीक है। तो ये आर्किमिडीज प्रिंसिपल भी है और force of principle of buoyancy भी फॉलो कर रहा है और लॉ ऑफ ग्रेविटेशन के अगेंस्ट होता है, क्योंकि ये हमारा क्या करता है बैलेंस करता है by the help of force of buoyancy, और बायंसी फोर्स ज़्यादा होता है जिसकी वजह से ये अपवर्ड चलता है, ठीक है। That means क्या है, option D is the right answer. Next question देखते हैं, hydraulic gradient line is compare to the centre line of the conduct. देखिए तीन लाइन पर दो तरह की लाइन होती है, एक तो आपकी होती है हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन और एक होती है आपकी टोटल एनर्जी लाइन, ठीक है। जो टोटल एनर्जी लाइन होती है उसमें कंप्लीट सम होता है, इसमें पोटेंशियल एनर्जी या potential head plus kinetic head दोनों चीज़ें होती हैं और इनके डिफरेंस को बोलते हैं काइनेटिक हेड, वो होता है V square by two G, ठीक है। और टोटल एनर्जी लाइन की वैल्यू हमेशा क्या होगी, डिक्रीज होगी। ये बताता है कि हमारा जो एनर्जी है इनलेट से आउटलेट की ओर क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। बट इंक्रीज होती है on the case of increase कब होगी टोटल एनर्जी लाइन हमारी, वो होगी हमारी जब हम बात करें किसी वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस की या पंप डिवाइस की, ठीक है। तो पंप क्या होता है, वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस होता है, तो वहाँ पर क्या होगा, जो हमारी टोटल एनर्जी लाइन को क्या होगी वो बढ़ेगी। और बात करते हैं सेंटर लाइन की, ठीक है। तो सेंटर लाइन बताता है हमारा स्टैटिक हेड के बारे में और हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन बताता है आपका, ठीक है, static head plus pressure head के बारे में, ठीक है। तो हमारा क्या हो जाएगा, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन हमेशा अबव होगी हमारी सेंटर लाइन से, तो हमारा option A is the right answer, ठीक है। तो ऐसे याद कर लीजिए, सेंटर लाइन पहले आएगा, फिर आपका हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन आएगा, then इसके बाद टोटल एनर्जी लाइन आएगा, और इन तीनों की वैल्यू हमेशा क्या होगी, स्लोप इनका डिक्रीजिंग होगा। But in the case of pump total energy हमारी इंक्रीज होगी because वो क्या है हमारा वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, a piezometer can not be used for the pressure measurement in the pipes where.
देखिए पीजोमीटर क्या होता है, हमारा लो प्रेशर मेजरमेंट के लिए यूज़ करते हैं हम, ठीक है। और अगर बात करते हैं ये फ्लूइड्स में यूज़ करते हैं, और फ्लूइड्स में भी लिक्विड्स के लिए यूज़ करेंगे, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल कोई पाइप है, यहाँ पे मैंने पीजोमीटर लगा रखा है, तो इसमें फ्लो कर रहा है। फॉर एग्जांपल अगर हम मैं गैस यहाँ यूज़ करता हूँ तो क्या होगा, पीजोमीटर जो होता है उसका प्रेशर, मान लो मुझे एक पॉइंट पर ए पॉइंट पर प्रेशर निकालना है, तो P A is equal to rho g H, ठीक है। एच क्या होगा, जितना हाइट में हमारा राइज होगा। बट अगर बात करें यहाँ पर इसी ट्यूब के अंदर कोई गैस फिल कर देता हूँ तो गैस क्या करता है, कोई भी एक पर्टिकुलर फ्री सरफेस नहीं बताता, ठीक है। अगर मैं बात करूँ कोई ट्यूब है मेरे पास और इस ट्यूब में मैंने गैस को फिल कर दिया है, तो आप बता नहीं सकते कि कितनी हाइट तक जो गैस है वो फिल करी हुई है, because gas हमारा गैसेज क्या करते हैं, कोई भी फ्री सरफेस नहीं बताते। तो हमारा क्या होगा, वहाँ पर पीजोमीटर को हम यूज़ नहीं कर सकते जहाँ पर हमारा कोई भी गैसेज को यूज़ कर रहे हैं हम, ठीक है। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा हमारा, option C is the right answer, when the fluid in the pipe is gas. बाकी लिक्विड्स के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, विस्कस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं अगर हम बात करें लिक्विड मटीरियल है तो। बाकी फ्री सरफेस चाहिए ताकि हम बता सकें कि कितना हाइट है, और बाकी हम डेंसिटी और ग्रेविटी से मल्टीप्लाई करके एट अ पर्टिकुलर पॉइंट हम प्रेशर कैलकुलेट कर सकते हैं with the help of piezometer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, hot wire anemometer is use for the measurement of. देखिए हॉट वायर एनीमोमीटर क्या होते हैं हमारे, वेलोसिटी ऑफ the gases निकालते हैं हमारे, ठीक है। तो ये आपका अच्छा क्वेश्चन है, इसको याद रखना है कि हॉट वायर एनीमोमीटर, बच्चों को कंफ्यूजन होती है एनीमोमीटर, रोटामीटर, इन सब के बारे में। तो मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है जितने भी डिवाइसेज हैं, ठीक है, उसको भी आप देख सकते हो। तो एनीमोमीटर आपका निकालता है वेलोसिटी ऑफ the gases, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं eleventh, the friction drag is generally larger than the pressure drag, ठीक है। आप देखिए ये किस केस में होता है, इन the sphere, cylinder, या फिर हमारा बात करें एयर फॉइल, या फिर बात करें थिन शीट के बारे में, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका flow past of the cylinder, ठीक है, option B is the right answer. But थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं हम प्रेशर ड्रैग और फ्रिक्शन ड्रैग के बारे में। देखिए एक चीज़ होती है आपकी प्रेशर ड्रैग, पी डी से डिनोट कर रहा हूँ, एक होता है आपका फ्रिक्शन ड्रैग, ठीक है। प्रेशर ड्रैग होता है हमारा, जिसको प्रेशर ड्रैग को हम कई बार बोलते हैं फॉर्म ड्रैग, ठीक है, फॉर्म ड्रैग भी बोलते हैं प्रेशर ड्रैग को। तो ये होता है हमारा due to shape and flow separation, ठीक है। ये इसका जो रीज़न है वो होता है हमारा due to shape of the body, ये और हमारा क्या होता है फ्लो सेपरेशन की वजह से कोई बॉडी हमारी क्या है प्रेशर ड्रॉप या प्रेशर ड्रैग एक्सपीरियंस करती है। और फ्रिक्शन ड्रैग होता है हमारा due to the skin friction या due to the flow of fluid over the material surface, over the object के सरफेस पर, ठीक है। अगर बात करते हैं, जैसे अगर मैं टेबुलर फॉर्म में बात करूं, फॉर एग्जांपल कोई मेरी बॉडी क्या है इस तरीके की है, ठीक है, और यहाँ पे कोई भी कोई भी फ्लूइड फ्लो कर रहा है, तो जैसे जैसे लेयर आएगी यहाँ से निकल के जाएगी, ठीक है। यहाँ पे कोई फ्लूइड आ रहा है, अगर मैं पेन का देखो फ्लूइड के लिए मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। मान लो ये कोई बॉडी है, इसके ऊपर फ्लूइड यहाँ से फ्लो करेगा, इसके ऊपर फ्लूइड यहाँ से फ्लो करेगा। तो बात करें प्रेशर ड्रैग के बारे में और बात करें फ्रिक्शन ड्रैग के बारे में, तो इस टाइम पे क्या होगा, प्रेशर ड्रैग हमारा क्या होगा, नेग्लिजिबल होगा और अप्रॉक्स जीरो परसेंट होगा। बट यहाँ पे अगर स्किन फ्रिक्शन की बात करें तो इस पर क्या होगा, जो लेयर जो एक्सपोज्ड होगी हमारी, फ्रिक्शन बहुत ज़्यादा होगा लेयर के बीच में, फ्लो आपके फ्लूइड लेयर है और आपका मटेरियल की लेयर है, तो हम कह सकते हैं हंड्रेड परसेंट क्या होगा यहाँ पे फ्रिक्शन ड्रैग होगा।
बट अगर बात करें मैं कोई सर्कुलर बॉडी है, ठीक है, तो इस सर्कुलर बॉडी के ऊपर अगर मैं बात करूँ कोई भी फ्लूइड फ्लो कर रहा है तो हमारा क्या होगा, देखिए यहाँ पे कोई फ्लूइड आ रहा है तो वो क्या होगा, फ्लो सेपरेट होगा और यहाँ से फ्लो निकल के जाएगा, ठीक है। ये हमारे से यहाँ से जो हमारी लेयर्स आ रही हैं फ्लूइड की, तो यहाँ पर क्या होगा, हमारा जो जो प्रेशर ड्रैग होगा वो नाइन्टी परसेंट होगा, ठीक है। तो प्रेशर एक्सर्ट होगा। जैसे बाइक पे अगर आप जाते हो कोई वर्टिकली पकड़ के आप किसी ग्लास विंडो को जाओगे तो ईजिली आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, बट आप उसको एयर फ्लो के परपेंडिकुलरली पकड़ोगे मतलब, तो उसमें क्या होगा, एयर का आपको प्रेशर फील होगा और आपको लगेगा कि कहीं कांच टूट ना जाए या फिर बाइक चलाने में काफ़ी हर्डल होती है। तो उसी तरीके से यहाँ पे अगर बॉल का जो ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टैक्ट हमारा डायरेक्ट आ रहा है, परपेंडिकुलर आ रहा है हमारा जो फ्लो के, तो नाइन्टी परसेंट प्रेशर ड्रैग होगा और बोलें टेन परसेंट हमारा क्या होगा, स्किन फ्रिक्शन या फ्रिक्शन ड्रैग होगा, ठीक है। और बात करूँ मैं कोई पर्टिकुलर वॉल है, बट परपेंडिकुलर वॉल है, यहाँ से मैं एयर फ्लो कर रहा हूँ, तो क्या होगा, हमारा जो फ्रिक्शन ड्रैग होगा वो हमारा क्या होगा, नेग्लिजिबल होगा, approx zero percent, but pressure क्या होगा, नाइन्टी परसेंट होगा, जैसा कि मैंने ग्लास विंडो वाला एग्जाम्पल दिया। तो ठीक है, तो तो बात करें इसमें किस में ज़्यादा होगा, air foil shape. Air foil shape कौन सी होती है आपकी, जिसमें आपके एयरप्लेन के जो ब्लेड्स होते हैं साइड के वो हम बनाए जाते हैं। तो थिन शीट में भी नहीं होगा, तो मैक्सिमम बोल रहा है हमारा किस में ज़्यादा, इसने पूछा है लार्जर प्रेशर ड्रैग, तो किसमें होगा हमारा, सिलेंडर के अंदर, स्फीयर में भी कम होगा, तो सिलेंडर वाला जो एग्जाम्पल है वो हमारा क्या होगा, उसमें लार्जर होगा, ठीक है। ये एग्जाम्पल जो हमारा क्या है, सी हमारा जो मैंने फिगर बताया, तो ऑप्शन क्या होगा हमारा, B is the right answer. Next देखते हैं, if the one of the wall moves if one of the wall moves in the direction of the flow with uniform velocity while the outer wall is stationary, then the resultant flow between। देखिए इस टाइप के फ्लो को बोलते हैं क्यूट फ्लो, और क्यूटी फ्लो को जो एग्जांपल है वो क्या होता है, हमारी एक जो लेयर होती है, एक जो हमारी पाइप का जो बोले वॉल है वो हमारी क्या होती है, स्टेशनरी होती है, और अनदर वॉल क्या होगी हमारी विद वेलोसिटी we क्या करेगी, मूव करेगी, ठीक है। और यहाँ पर फ्लो होगा हमारा, ठीक है। तो इस फ्लो में क्या होते हैं, दो दो तीन चीज़ें हमें डिस्कस करनी है वो बहुत अच्छे से। देखिए इस इस क्वेश्चन को मैं बात करूँ तो तीन चार साल से कंटिन्यू रिपीट हो रहा है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो इस फ्लो में क्या होता है एक्चुअल में, इसको इसके अंदर क्या होता है, विस्कस ड्रैग से होता है ये फ्लो, ठीक है। इसमें क्या होगा, जब ये वेलोसिटी हमारी जो प्लेट की मूव करेगी और यहाँ पे कोई फ्लूइड है तो क्या होगा, जो विस्कस जो ड्रैग से होता है ये फ्लो ड्राइव, जो इसका जो फ्लो का जो ड्राइविंग मैकेनिज्म है वो क्या होता है, विस्कस फ्लो। और कई बार प्रेशर ग्रेडियंट भी यहाँ पे सेटअप हो जाता है, तो इस टाइप के फ्लो को बोलते हैं क्यूटी फ्लो, ठीक है। Couette flow, Q O U T double E इसका जो स्पेलिंग है, तो ठीक है, इसको आपको ध्यान रखना है, थोड़ा सा यूनिक है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि एक जो वॉल है वो स्टेशनरी है, दूसरी वॉल क्या है हमारी मूवेबल पोजीशन में है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, the ratio of the energy absorb by the body to the total energy falling on the body is called. देखो कोई भी बॉडी पर जितनी एनर्जी आ रही है, ठीक है, और उतना जितनी एनर्जी एब्जॉर्ब कर रही है उसका रेशो, ठीक है, तो इसको बोलते हैं हमारे एब्जॉर्बिंग पावर, ठीक है। Absorbing power is equal to the ratio of energy absorb, total energy जितनी एब्जॉर्ब करी है हमारी बॉडी ने अपॉन टोटल एनर्जी इतनी फॉल हुई है, ठीक है, तो इसको हम बोलेंगे absorbing power. Then that means option A is the right answer.
थर्टीन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number fourteen, in the flow field at the stagnation point. देखिए स्टैग्नेशन पॉइंट क्या होता है, एक्चुअली में बात करें जब हम कोई भी फ्लूइड का अगर वेलोसिटी कैलकुलेट करते हैं for example with the help of pitot tube, ठीक है, तो जैसे जैसे मतलब यहाँ पर जब फ्लूइड फ्लो करेगा विद the velocity we, तो जहाँ पर क्या होगा, फ्लूइड क्या होगा, प्रेशर डिफरेंस की वजह से क्या हो जाएगा, एक पर्टिकुलर हाइट तक जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक पॉइंट राइज होगा जहाँ पर उसकी जो वेलोसिटी होगी वो जीरो होगी, और that means we can say kinetic energy zero हो जाएगी, और यहाँ पर क्या होगा, उसका मैक्सिमम हाइट अचीव हो जाएगा। तो ठीक है, that means velocity of the fluid is zero, उस पॉइंट को हम बोलते हैं स्टैग्नेशन पॉइंट, ठीक है। और जो हम क्या यहाँ पर इसका यूज करते हैं हम किसके अंदर, पिटोट ट्यूब के अंदर, ठीक है। Option B is the right answer. Next question देखते हैं, viscosity is the most important property in the, अब विस्कोसिटी किसके अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, travel of bullet, water jet swing from the free air, formation of soap bubble या फ्लो ऑफ the cluster. देखिए ऑप्शन क्या है हमारा, C is the right answer, because viscosity अगर ज़्यादा होगी, विस्कोसिटी का मीनिंग क्या है एक्चुअल में बोलूँ तो मैं बोलूँ गाढ़ापन, ठीक है। जितना ज़्यादा विस्कोस होगा कोई फ्लूइड उतना ही ज़्यादा उस वो क्या होगा, वो गाढ़ा होगा। जैसे शहद क्या है, बहुत गाढ़ा है, विस्कोसिटी ज़्यादा है उसकी, तो लेयर्स के बीच में जो शियर स्ट्रेस है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। और बात करें अगर मिल्क है तो मिल्क क्या है, उसकी विस्कोसिटी कम है, तो जितनी ज़्यादा गाढ़ापन होगा उतना ही हमारा सोप का बनना क्या होगा, वो जो सोप बबल है, जो बबल बनना क्या होगा वो मुश्किल होगा, ठीक है। तो हमारे क्योंकि गाढ़े चीज़ों की क्या है बबल्स नहीं बनते, बट वाटर के देखिए बबल बनते हैं और हनी के बबल नहीं बनते, that means क्या होगा, C is the right answer. देखिए वीडियो को शेयर करते जाइए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं अच्छे से अच्छा कंटेंट आपको डिलीवर कर पाऊँ, ठीक है। और बिल्कुल पॉजिटिविटी के साथ क्वेश्चन करना है, बिल्कुल मोटिवेशन के साथ करना है, कोई भी चीज़ टफ नहीं है जब तक अपने माइंड में आपने उस चीज़ को टफ बनाया नहीं है, ठीक है। कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है, सीधा आपने देखना है कि भाई क्वेश्चन ये है, मुझे अपना ये पता है, और क्वेश्चन करते टाइम बैकग्राउंड में कुछ नहीं चलना चाहिए, ठीक है, बिल्कुल फोकस होना चाहिए स्क्रीन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, If the pressure at any point in the liquid approaches the vapor pressure, liquid start vaporizing and create pockets, bubbles dissolve in the vapor gas. This phenomena is called. सबको पता है ये phenomena क्या होता है, जब कोई भी liquid हमारा उसका vapor pressure को अचीव कर लेता है तो हमारा क्या होता है, vapor bubbles बनने लगते हैं, और इस बबल्स की वजह से क्या होता है, जब ये बर्स्ट होते हैं तो क्या होगा, हमारा डैमेज ऑफ the surface होने लगता है। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं कैविटेशन, ठीक है। और ये किसमें होता है, हमारे टर्बाइंस के अंदर होता है, लाइक हमारे कैप्लन टर्बाइन है, फ्रांसिस टर्बाइन है, ठीक है। तो इसमें हमने देखा होगा, that means क्या है, option D is the right answer. Next is, देखिए हर फ्लूइड का एक प्रॉपर वेपर प्रेशर होता है, तो उस प्रेशर पे रीच करने के बाद उसके जो लिक्विड होते हैं वेपराइजिंग और स्टार्ट पॉकेट्स और बबल्स पॉकेट्स बनने लगते हैं, ठीक है। बबल्स की फॉर्म में या पॉकेट्स बोलते हैं उनको, और जैसे ही वो बर्स्ट होते हैं तो क्या होता है, एक बहुत एक हाई एम्पलीट्यूड का वाइब्रेशन क्रिएट होता है, और इसकी वजह से जो बॉडी होती है वो डैमेज होने लगती है, ठीक है। हमारे जो टर्बाइंस हैं, जो हमारे रेसिप्रोकेटिंग पंप्स हैं, तो इनके बारे में बात करें, या हमारा जो भी आपका सेंट्रीफ्यूगल पंप है, ठीक है। तो हम कोशिश करते हैं जो हमारा क्या है वो प्रेशर अचीव ना हो, हम उससे क्या करें, हम ऊपर ही रखें अपने लेवल को, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, the fluid forces considered in the Navier Stokes equation. Navier Stokes equation के अंदर कौन कौन से हम जो फोर्सेज हैं उनको क्या करते हैं, हम कंसीडर करते हैं। तो देखिए ऑप्शन क्या होगा हमारा, ग्रेविटी फोर्स है, प्रेशर है, विस्कस है, ग्रेविटी टर्बुलेंट। देखिए टर्बुलेंट अगर जहाँ वर्ड आपको मिल जाए तो टर्बुलेंट फोर्स को हम नहीं कंसीडर करते नेवियर स्टोक के अंदर, तो ये तीनों हमारे क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। Option A is the right answer. हम कंसीडर करते हैं gravity force, pressure force and viscous force, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Next question is hydraulic hydrodynamic जो hydraulic gradient line for any flow stream as compare to energy line. जैसा कि मैंने बताया था हाइड्रोडायनेमिक ग्रेडियंट लाइन या फिर हाँ जो आपकी एच जी एल बोलते हैं, और टोटल एनर्जी लाइन हमारी टी एल या फिर और बाद में क्या थी, सेंटर लाइन थी हमारी। तो टोटल एनर्जी लाइन हमेशा ऊपर होगी, अबव होगी हमारी, ठीक है, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन से। तो हमारा ऑप्शन क्या है, hydraulic gradient line for any flow stream as compare to energy line को। देखिए टोटल एनर्जी लाइन को हम कई बार शॉर्ट में एनर्जी लाइन देखते हैं, तो ये क्या होगी हमारी, बिलो होगी, ठीक है। और इनके बीच के डिफरेंस को क्या बोलते हैं, kinetic head which is equal to V square by two G. जब हम इसको थ्योरी में डिस्कस करेंगे लाइक फ्लो थ्रू पाइप्स, तो उसमें मैंने बहुत अच्छे से इसको डिस्कस किया है, तो आप देख सकते हैं उसको भी। अगर आपको डाउट है तो मैं उसको पर्टिकुलर एक टॉपिक को दोबारा से रिवाइज करा सकता हूँ। अगर आपको बहुत मेजोरिटी ऑफ स्टूडेंट्स को डाउट है कि भाई हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन क्या होता है, टोटल एनर्जी लाइन क्या होता है, सेंटर लाइन क्या होता है, और वेलोसिटी और हेड वगैरह कैसे कैलकुलेट करते हैं with the help of these lines, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, to avoid the vaporization in the pipeline, in the pipeline the over ridge over ridge is the rate such is not more than. देखिए हमें क्या करना है, वेपोराइजेशन को रोकना है। देखिए वो वेपोराइजेशन वाला वही कंडीशन जो मैंने अभी बताया था, जब कोई भी पाइप से फ्लो करता है, कोई भी इक्विपमेंट से फ्लो करता है, हमारी जो हमारा एम रहता है कि वेपर प्रेशर उसका रीच ना हो, क्योंकि वेपर प्रेशर रीच होगा तो वहाँ पे बबल्स होंगे और लो प्रेशर क्या होगा, बॉइलिंग स्टार्ट हो जाती है। लो प्रेशर बॉइलिंग का मतलब है क्या है, वेपोराइजेशन, जो जो कैविटेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा और लो प्रेशर बबल होंगे, वो क्या करेंगे, हमारा बॉडी को डैमेज करने लगते हैं। तो क्या करते हैं हमारी, देखिए टू पॉइंट फोर मीटर से अबव हम हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन से ऊपर रखते हैं हमारे हेड को, ठीक है। और इसको बोलते हैं हमारा क्या, रिज को। रिज का मीनिंग क्या होता है हमारा, रिज का मीनिंग होता है कोई भी चोटी से या फिर कोई भी टीले से अगर हम पाइप लगा रहे हैं तो टू पॉइंट फोर मीटर अबव रखेंगे हाइड्रोलिक जो ग्रेडियंट लाइन से, ताकि हमारा क्या हो, वेपर प्रेशर अचीव ना हो और हमारा कैविटेशन से बचा जा सके, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए और इस देखिए और इस टाइप के डिवाइस को बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं इसको, साइफन बोलते हैं, S I P H O N, siphon, ठीक है। जहाँ पर हम क्या करते हैं, आपका प्रेशर होता है वो नेगेटिव प्रेशर होता है, ठीक है, और उसको हम क्या करते हैं, अचीव नहीं करने देते, जो हमारा कैविटेशन वाला प्रोसेस है, जो हमारा जो लो प्रेशर जो वेपर बॉइलिंग होती है आपकी कैविटेशन प्रोसेस के अलोंग, तो हम उसको क्या करते हैं, अवॉइड करने की कोशिश करते हैं जितना भी हो सके। Next is the locus of elevation that water will rise in the series of pitot tube is called, ठीक है। लोकस क्या है हमारे पिटोट ट्यूब में क्या होगा, अगर हमारी वेरिएशन होगी जहां पर हमारा क्या है सीरीज ऑफ एलिवेशन होगा, ठीक है, तो उस टाइप के आपके सिचुएशन को बोलते हैं हम क्या है, total energy line. Total energy line हमारी बताती है सभी पॉइंट के लोकस को जहां पर क्या हो रहा है हमारा जो एनर्जी का क्या हो रहा है, फॉल हो रहा है, ठीक है। जो टोटल एनर्जी लाइन हमेशा क्या होगी, फॉल होगी और इंक्रीज होगी इन केस ऑफ पंप, क्योंकि पंप हमारा क्या होता है, वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस होता है, तो हमारी टोटल एनर्जी क्या होगी, हमारी इनिशियल से आउटलेट तक हमारी इंक्रीज होगी, ठीक है। और इसी एलिवेशन को दिखाता है हमारा total energy line in case of pitot tube. Next देखते हैं, if the pump is handling water and it's discharging a certain flow Q at a constant total dynamic head requiring a definite B H P, then the same pump is handling the liquid of specific gravity zero point seven five, viscosity nearly the same as the water discharge, then the the discharge। तो देखिए, और दोस्त ने दो कंडीशन दी है कि भाई एक का फ्लो ये है, दूसरे के बी एच पी है, ठीक है, दोनों की स्पेसिफिक ग्रेविटी दे रखी है और विस्कोसिटी दे रखी है। तो डिस्चार्ज क्या होगा, देखिए दोनों में क्या होगा, सेम डिस्चार्ज होगा ये, ठीक है। तो हमारा डिस्चार्ज इस पर कोई भी डिपेंड नहीं करता कि दोनों में क्या है, हमारी विस्कोसिटी अलग अलग ले रखा है, बट हमारी क्या है, जो डिस्चार्ज होता है वो हमारा क्या होता है, एरिया इनटू वेलोसिटी, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, option A is the right answer. Next देखिए न्यूमेरिकल है, थोड़ा सा कई बार क्या होता है न्यूमेरिकल भी पूछ लिए जाते हैं क्वेश्चन पेपर के अंदर। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, twenty centimetre diameter, diameter हमारे पास ट्वेंटी सेंटीमीटर है, गिवन डाटा देखते हैं। Pipe if five thousand metre long, length हमारी क्या है five thousand metres, convey zero point zero five cumec of water, ठीक है। हमारा जो डिस्चार्ज है वो क्या है zero point zero five cumec है, तो आपको multiply by ten raise to power three हो जाएगा, इससे हम लीटर पर सेकंड भी निकाल सकते हैं कन्वर्ट करके करके, ठीक है। पंप थ्रू the height, तो हमें हाइट दे रखी है जो Z two minus Z one जो डेटम दिया रखा है वो हमारा that six metre है। What is the horse power required, ठीक है, हॉर्स पावर हमें पूछिए कितने हॉर्स पावर का जो पावर हमें कैलकुलेट करनी है, कितने हॉर्स पावर का जो पंप है हमें रिक्वायर है, अगर हमारी जो एफिशिएंसी है वो सेवेंटी फाइव परसेंट हमें गिवन है, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं जो फ्रिक्शन फैक्टर दे रखा है हमारा zero point zero zero six. तो सबसे पहले देखें एच एफ क्या होता है, friction factor is equal to four F L V square by two D into G, ठीक है। और इन अगर मैं बात करूं डिस्चार्ज की फॉर्म में तो ये हो जाएगा आपका four F L Q square divide by three point zero two five power D का स्क्वायर, ठीक है। तो वैल्यू पुट करनी है जस्ट हमें, और हमें head loss of the friction निकालना है सबसे पहले। तो एच एफ हो जाएगा आपका फोर, एफ की वैल्यू हमें दे रखी है, ये हो जाएगा आपका zero point zero zero six multiply by length हमारी हो जाएगी फाइव थाउजेंड मीटर्स, ठीक है। और आपकी जो बाकी वैल्यू हो जाएगी ये हो जाएगी आपकी जो क्यू का वैल्यू गिवन है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव का square divided by three point zero two five into diameter हमें दे रखा है ट्वेंटी सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से हमारा जो एच एफ निकल के आएगा वो अप्रोक्स आपका आएगा seventy seven point four six metres, but आपको डेटम भी दिया हुआ है तो हमारा नेट जो हेड आ जाएगा, नेट हेड डेवलप हो जाएगा seventy seven point four six plus given height that is equal to six, तो टोटल हो जाएगा आपका eighty three point four six metre, ठीक है। और आपको कैलकुलेट करनी है क्या है, पावर। तो power develop by the pump is equal to होती है आपका रो जी क्यू एच, या फिर बात करें अपॉन ये क्या हो जाएगा, अगर हमें कन्वर्ट करनी है with the help of horse power में निकालनी है तो हमारा क्या हो जाएगा सेवन फिफ्टी से डिवाइड कर देंगे इनटू एफिशिएंसी, ठीक है। तो रो जी को हम क्या बोलते हैं, डब्लू। अगर मैं इसको वैल्यू पुट करूँ तो हो जाएगा thousand into nine point eight one, ठीक है, और डेंसिटी हो गया नाइन पॉइंट एट वन हो जाएगा आपका। उसके बाद हम मल्टीप्लाई करते हैं आपके डिस्चार्ज को, ठीक है। डिस्चार्ज कितना है हमारा, देखिए डिस्चार्ज है हमारा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव और आपका हेड है eighty three point four six divided by seven fifty into efficiency zero point seven five. तो यहाँ से आप कैलकुलेट करोगे तो ये आपका निकल के आएगा seventy four point two horse power. That means क्या है, option A is the right answer. बस बेसिकली क्या है, फंडामेंटल फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन था। एक आपको फ्रैक्शन फार्मूला का आपका head loss due to friction का फार्मूला आना चाहिए और दूसरा आपको आना चाहिए power developed by the pump, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं for the laminar flow in the pipe V is the equal to. देखिए एक्चुअल में क्या होता है, लेमिनार फ्लो के लिए जो हमारी एवरेज वेलोसिटी होती है वो होती है आपकी हाफ ऑफ you maximum, ठीक है, for the condition of laminar flow. That means option B is the right answer. Next देखते हैं water at twenty degree Celsius through a twenty centimetre diameter pipe. Diameter हमारे पास ट्वेंटी सेंटीमीटर है, ठीक है। Taking the kinematic viscosity, kinematic viscosity होती है nu which is equal to zero point zero one zero one stokes, ठीक है। स्टोक्स से आपको पता होगा और इसको मीटर पर सेकंड में भी इसका यूनिट आती है कई बार, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं assume that the change of the laminar to turbulent, और laminar to turbulent flow change हो रहा है, that means Reynold number की वैल्यू दे रखी है हमें टू थ्री टू जीरो और क्रिटिकल वेलोसिटी निकालनी है। देखिए रेनॉल्ड नंबर क्या होता है हमारा, ratio of viscous force, inertia force upon viscous force, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका rho V D divide by mu, mu is the viscosity and V is the velocity. आपका क्या हो जाएगा, जो हमारी वेलोसिटी पूछे क्रिटिकल वेलोसिटी, और हमारा काइनेमेटिक विस्कोसिटी होता है dynamic viscosity divided by density. तो इसको लिख सकते हैं Reynold number is equal to आपका हो जाएगा वेलोसिटी, ठीक है, into diameter divide by nu by rho. तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, न्यू हो जाएगा ये म्यू बाय रो। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो Reynold number into nu divide by diameter is equal to velocity. तो इजीली हम वैल्यू पुट कर सकते हैं। रेनॉल्ड नंबर की वैल्यू हमें गिवन है टू थ्री टू जीरो और न्यू की वैल्यू गिवन है zero point zero one zero one stokes divide by diameter which is twenty centimetre. हमें यूनिट्स को करना, अगर हमें कन्वर्ट करना है because Stokes में दे रखी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ऊपर, ठीक है। तो ये आपका ten raise to power three multiply करेंगे, ठीक है, और इसको हम कन्वर्ट करेंगे पॉइंट हटाने के लिए यहाँ पे अगर थाउजेंड का मल्टीप्लाई करता हूँ, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा। और उसके बाद हम जब कैंसिल आउट करेंगे, कैलकुलेट करेंगे तो आपका आंसर निकल के आएगा velocity is equal to one point one seven centimetre per second, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, option option A is the right answer, one point one seven यहाँ पे है, ठीक है। बाकी सारे क्या हैं, थोड़े से इन्होंने कंफ्यूज करने के लिए बाकी काफ़ी क्लोज आंसर दिए हुए हैं। That means क्या है, आपको पॉइंट हटाना और आपको जो मल्टीप्लीकेशन है वो बहुत ध्यान से करनी होगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं surge wave is an example of surge. देखिए मैंने बताया था सर्ज टैंक से जो होता है क्या होता है, फ्लो निकलता है वो अनस्टेडी फ्लो होगा, अनस्टेडी और क्या होगा हमारा नॉन यूनिफॉर्म फ्लो होगा, ठीक है। तो हमारी जो लेयर क्या हो, जो हमारी वेव क्या होगी हमारी अनस्टेडी नॉन यूनिफॉर्म फ्लो होगा। That means option D is the right answer. Next is quick return mechanism is the inversion of. देखिए क्विक रिटर्न मैकेनिज्म क्या होता है हमारा, स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म का इन्वर्जन होता है, जो क्या करता है हमारे स्ट्रेट लाइन मोशन को कन्वर्ट करता है हमारा रोटरी मोशन के अंदर। That means क्या है, option B is the right answer. बाकी इसके और भी इन्वर्जन है, जैसे हमारा क्या है, जैसे अगर बात करें हम जैसे बीम इंजन है, बीम इंजन इसी का एग्जाम्पल है, ठीक है। और आपका क्विक रिटर्न मैकेनिज्म है, स्लॉटेड लीवर मैकेनिज्म है, तो ये सारे आपके हमारे सिंगल स्लाइडर के ही हमारे इन्वर्जन है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए आप थ्योरी ऑफ मशीन के क्वेश्चंस कुछ आने लगे हैं। मैक्सिमम टाइम ऑफ क्वेश्चन हमारे ज़्यादातर हमारे पेपर के अंदर क्या होते हैं आपके फ्लूइड मैकेनिक्स होते हैं, और दूसरे नंबर पे आपके होती है प्रोडक्शन, और तीसरे नंबर पे होता है आपका पावर प्लांट। इन सब्जेक्ट के ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे, तो जैसे ही हमारे प्रीवियस ईयर खत्म होंगे तो पहले हम इन्हीं के क्वेश्चन को कवर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, in a journal interference take place. देखिए इंटरफेरेंस कब होता है, जब हमारा, देखिए जब अगर बात करूं कोई एक गियर है, ठीक है, इसके टीथ दूसरे गियर के जो जो रूट है, ठीक है, ये वाला पोर्शन है, इस पे क्या करने लगे, इसको काटने लगे या इसको कट करने लगे, ठीक है। तो इस पोर्शन को, इस पोजीशन को क्या बोलते हैं हम, इंटरफेरेंस बोलते हैं। इंटरफेरेंस का मतलब एक तरीके से क्या होता है, किसी को मतलब बाधा डालना किसी चीज़ में, ठीक है। तो क्या है, रनिंग में बाधा होती है, प्रॉपर क्या होती है इनकी जो जो वेलोसिटी रेशो कांस्टेंट नहीं रह पाता है, ठीक है। कई बार क्या होती है, डैमेजिंग इतनी ज़्यादा हो जाती है तो हमारा क्या है ऑपरेशन फेल हो जाता है। तो इस प्रोसेस को हम इंटरफेरेंस बोलते हैं। तो क्या हो जाएगा, देखिए tip of the tooth of mating gear digs, digs मतलब उसको काटना या उसको खा जाता है एक तरीके से, उसको क्या कर देता है, उसको डैमेज कर देता है, into the portion between the base and the of the root circle. तो option A is the right answer. बाकी हमारे क्या है इजीली कैंसिल आउट हो जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं, in the multiple V belt drive when the single belt is damaged it is preferred to the change of the complete set. देखिए जब हम बात करें मल्टीपल we belt drive की, ठीक है, फॉर एग्जांपल मेरे पास तीन सेट ऑफ पुली हैं, ये ड्राइवर वाला आपका सेट है और ये क्या है हमारा ड्रीवन सेट है, ठीक है, फॉर एग्जांपल, और यहाँ पे मैंने क्या है पुलीज लगा रखी हैं। तो we belt drive में क्या करते हैं, जब एक पुली मान लो क्या हो जाती है डैमेज हो जाती है, तो हम क्या करते हैं पूरा सेट को चेंज करते हैं। तो वो किस लिए करते हैं, वो हम करते हैं यूनिफॉर्म लोडिंग के लिए, ठीक है। हम ये रखते हैं कि जैसे ही अगर हमारा एक डैमेज होगा तो हम क्या करेंगे, जब लोडिंग सब पे डिफॉर्म नहीं हो, यूनिफॉर्म नहीं हो पाएगी। फॉर एग्जांपल मेरा ए बेल्ट टूट गया है तो क्या होगा, जो पूरा लोड होगा हमारा जो ड्राइवर शाफ्ट से जो ड्राइवर शाफ्ट पे जा रहा है, तो क्या होगा हमारा लोड दो पुली पर ज़्यादा लोड आ जाएगा और एक पुली फ्रीली चलेगी, जिसकी वजह से क्या है लोड अगर हमारा प्रॉपर यूनिफॉर्म नहीं लोड होगा डिस्ट्रीब्यूट, तो क्या होगा हमारे जो कंपोनेंट आ जाएंगे आपके अनबैलेंस कंपोनेंट, और इससे वाइब्रेशन क्रिएट हो सकती है, शाफ्ट डैमेज हो सकती है, और कई बार क्या हो सकता है बहुत हजार्डस आपका सिचुएशन क्रिएट हो सकती है, एक्सीडेंट्स हो सकते हैं। तो हम क्या करते हैं पूरे सेट की पुली ही क्या कर देते हैं, चेंज कर देते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं, देखो when the single belt is damage then यहाँ पे क्या है, कंप्लीट सेट को चेंज करना है। तो इसको आप जनरल लाइफ में भी याद रखना है, अगर आप इंडस्ट्री में कहीं जा रहे हो तो वहाँ पे क्वेश्चन पूछ लेते हैं कई बार। The centre of the gravity of the coupler link in four bar mechanism. देखिए फोर बार मैकेनिज्म क्या होता है, इसमें चार नंबर ऑफ लिंक होते हैं, ठीक है। और ये क्या होता है, हमारा बेसिक मैकेनिज्म है। फॉर एग्जांपल फर्स्ट लिंक ये है, थर्ड ये, सेकंड ये, थर्ड एंड फोर्थ, ठीक है। तो ये हमारी क्रैंक कहलाती है। इस वाले लिंक को, थर्ड लिंक को क्या बोलते हैं हम, कपलर बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या करता है, हमारा दोनों मोशन करता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने इनको इसको इनपुट दिया है तो इसका मोशन ये है, तो ये हमारा क्या करेगा, तो ये हमारा जब जब ये यहाँ होगा तो ये वाली वैल्यू यहाँ हो जाती है और ये हमारा क्या हो जाता है यहाँ। तो ये हमारा क्या है, आपका दोनों मोशन कर रहा है, ये लीनियर मोशन भी कर रहा है और एंगुलर मोशन भी कर रहा है। तो इसके पास दोनों तरीके की वेलोसिटी होगी। That means option D is the right answer, ठीक है। और बात करें अगर क्रैंक के बारे में, तो क्रैंक क्या है, उसमें रोटेशन होता है इसमें, ठीक है। और ऐसे ऐसे जो हमारी टर्निंग होगी, ये जो हमारा प्रोसेस है। अगर बात करें तो कई बार क्या करते हैं, अगर फुल रोटेशन करवाते हैं तो कई बार क्या होता है, यहाँ पे हम एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से भी डिनोट करते हैं। जब हम बात करेंगे वेलोसिटी एक्सेलरेशन निकालेंगे, हम फोर बार चेन के न्यूमेरिकल्स करेंगे हम गेट वाले सेशन में, ठीक है। और ऑलरेडी मैंने टोम के कुछ क्वेश्चन भी डिस्कस करे थे, हम कैसे कैलकुलेट करते हैं with the help of four bar chain. Next देखते हैं the amplitude of, but हमें ध्यान रखना है कि कपलर के अंदर क्या होगा, हमारा दोनों मोशन होगा, angular as well as linear. The amplitude of under the damping as a small damping varies with time as, the small damping के अंदर जो एम्पलीट्यूड ऑफ वेरिएशन होता है वो कैसा होता है, देखिए वो होता है आपका एक्सपोनेंशियली, ठीक है। तो देखिए ये हमने थर्टी क्वेश्चन डिस्कस करे थे पार्ट वन के अंदर, थर्टी क्वेश्चन हमने पार्ट टू के अंदर डिस्कस किए हैं। अब जो नेक्स्ट जो लेक्चर होगा उसमें हम नेक्स्ट थर्टी क्वेश्चन करेंगे, that means आपके नाइन्टी क्वेश्चन कवर हो जाएंगे आपके, ठीक है। और साथ साथ क्या होंगे, रीजनिंग के क्वेश्चन कवर करेंगे हम थर्टी। जो सेशन हमारा क्या होगा, एक बजे होगा आपका, और एक बजे के बाद आपका इवनिंग में जो सेशन होता है वो आपका होता है जनरल स्टडीज़ का, जिसमें हम रीज इसके हम पॉलिटी, आपका ज्योग्राफी और जो करंट अफेयर है वो वाला सेशन डिस्कस करेंगे, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना है। और क्या करना है आपको, जैसे ही आप जब ये वीडियो देख लेते हो तो उसके बाद क्या होता है, आप थोड़ा सा रिलैक्स करके आप कोई भी टेस्ट सीरीज़ दीजिए, क्योंकि आपको क्या है कॉन्सेप्ट आपके बिल्ड अगर एक बार हो जाते हैं तो आप कोई भी टेस्ट सीरीज़ रैंडम लगा सकते हैं। बस क्या है, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि कहाँ कोई चीज़ मुझे कैच करनी है, कहाँ कोई चीज़ मुझे अपने माइंड में रखनी है, ठीक है। फॉर एग्जांपल बात करें इंपॉर्टेंट फार्मूलेज हैं, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, या हमें बात करें कि भाई दो चीज़ों में अगर आपको कन्फ्यूजन हो रही है, फॉर एग्जांपल यूनिफॉर्म फ्लो और मैं बात करूँ स्टडी फ्लो के बारे में, तो सारी चीज़ों को आपने बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर रखना है, बिल्कुल पॉजिटिव होकर बात करना है, ठीक है। पॉजिटिव होकर आपके क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है और बिल्कुल भी होपलेस नहीं होना है। प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करेंगे और सिक्सटी डेज़ में आपकी बहुत अच्छी एक स्मूथ फ्ले में फ्लो में प्रिपरेशन हो जाएगी। तो मिलते हैं आपके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप फोकस करते रहिए, पढ़ते रहिए और अपना अपने गोल को देखते रहिए कि भाई अब मैं कहाँ लैग कर रहा हूँ और अपने वीकनेस पे काम कीजिए, ठीक है। तो देखते हैं, चलो मिलते हैं आपके नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, stay home, stay safe.